सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे, जो कि जो कथा है बड़ी ही धार्मिक है और यह कथा ब्रह्मांड पुराण से है। यह कथा ब्रह्मांड पुराण से है। इस कथा को लोग सुनेंगे। कथा बड़ी ही धार्मिक है, मार्मिक है तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पे ही कथा समझ में आता है और कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं। जब विश्व पर घोर संकट आता है और उसके प्रतिकार का कोई उपाय नहीं रहता, तब आदिशक्ति का आविर्भाव होता है। इसी प्रकार एक बार जब भंडासुर से सारा विश्व त्रस्त हो गया था, तब उन्होंने ललिता के रूप में लोकोद्धार कार्य किया। भगवान शंकर ने जब कामदेव को जलाया था, तब उसका भस्म वहीं पड़ा रह गया था। एक दिन गणेश्वर ने कौतूहलवश उस भस्म से पुरुष की आकृति बनाई। थोड़े ही देर में वह सजीव होकर कामदेव की तरह सुंदर बालक बन गया। उसे देखकर गणेश जी ने उसे गले से लगा लिया और कहा कि तुम भगवान शंकर की स्तुति करो। उस बालक को शतरुद्रिय का भी उपदेश किया। उसका नाम आगे चलकर भंडासुर हुआ।
भंडे ने श्री गणेश जी की आज्ञा का अक्षरशः पालन किया। घोर तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शंकर ने उससे वर मांगने को कहा। उसने यह मांगा कि मैं देवता आदि किसी प्राणी से न मारा जाऊँ। औघड़दानी ने उसे मुँह मांगा, वरदान दे दिया तथा साथ ही दिव्य अस्त्र शस्त्र भी दे दिए। उन्होंने उसे साठ हज़ार वर्ष का राज्य भी दे दिया। यह सब देखकर ब्रह्मा जी ने ही पहले उसे भंड भंड कहा था। तभी से उसका नाम भंड पड़ गया। भंडी कल्याणे भड़ी परिहासे धातु पाठ के अनुसार इस शब्द के दो अर्थ होते हैं। एक यह कि इस व्यक्ति का कल्याण हो गया। दूसरा यह कि इसे लोग निंदा एवं उपहास के साथ स्मरण करेंगे। जब तक भंडासुर भगवान शंकर के अनुशासन में रहा, तब तक उसका कल्याण होता रहा। जब वह माया के मोह जाल में पड़ गया, तब उपहासास्पद बन गया। भंडासुर के वरदान मिलने की बात थोड़े ही देर में संपूर्ण भुवनों में फैल गई। दैत्यों के पुरोहित शुक्राचार्य यह समाचार पाकर भंडासुर के पास आए। उनके साथ दैत्यों का समुदाय भी था। शुक्राचार्य ने मय के द्वारा शोणितपुर को फिर से सुसज्जित कराकर वहाँ भंडासुर का अभिषेक कर दिया। प्रारंभ में भंडासुर शिव अर्चन करता और उनके आदेश पर चलता था। उसके अनुयायी दैत्य भी धर्म का अनुसरण करते थे। प्रत्येक घर वेदों की ध्वनि से गुंजित रहता था। घर घर में यज्ञ होता था। इस तरह सौभाग्यशाली भंड की सुख समृद्धि के साठ हज़ार वर्ष देखते देखते बीत गए। भंडासुर बाद में माया की चपेट में पड़ गया। अब चार पत्नियों से उसे संतोष न था। वह एक दिव्य वीरांगना के मोह में पड़ गया। देखा देखी उसके मंत्री आदि अनुयायी भी भोग विलास के चक्कर में पड़ते चले गए। अब न किसी को भगवान शंकर का याद आता, न पूजा पाठ ही। यज्ञ और वेद के उच्चारण भी अब बंद हो गए थे। इस तरह दैत्यों के विषय आसक्त हो जाने पर देवताओं की सांस में सांस आई। उनके भय का दबाव कम हो गया। अब वे पाताल, समुद्र और खो से निकल निकल कर अपने अपने
नौ बजने वाला है। अच्छा।
घरों में लौट रहे थे। अपने बिछुड़े परिवार से मिलने का अवसर अब उन्हें मिल गया था। इंद्र अब सिंहासन पर बैठ पाते थे। देवता लोग उन्हें घेर कर आमोद प्रमोद मनाने लगे। इसी बीच देवर्षि नारद देवताओं के पास आए। उन्होंने उन्हें समझाया कि इस क्षणिक आमोद प्रमोद को छोड़कर वे अपने भविष्य को सुनहला बनाए। उन्होंने पराशक्ति की उपासना का परामर्श दिया और उसकी विधि भी बतला दी। देवताओं ने शीघ्र ही उनके आदेश का पालन किया। सब के सब पराशक्ति की उपासना में लग गए। इधर दैत्यों के पुरोहित शुक्राचार्य भंडासुर के पास आए और उसे सावधान करते हुए उन्होंने कहा, देवता अपनी विजय के लिए हिमालय में पराशक्ति की उपासना कर रहे हैं। यदि पराशक्ति ने उनकी सुन ली तो तुम कहीं के न रहोगे। अतः तुम शीघ्र ही देवताओं की पूजा में विघ्न डालो, देर न करो। भंडासुर दल बल के साथ देवताओं पर चढ़ आया। पराम्बा ने अपनी शरण में आए हुए देवताओं की रक्षा के लिए ज्योति की एक अलंग दीवार खड़ी कर दी। भंडासुर यह देखकर क्रोध से जल उठा। उसने दान वस्त्र चलाकर, दान क्या है? दानवा वस्त्र। तो दानवा वस्त्र चलाकर उसे तोड़ दिया, परंतु तक्षण ही वहाँ पुनः अलंग दीवार खड़ी हो गई। इस बार भंडासुर ने वायवा वस्त्र से इसे तोड़ा, किंतु तक्षण ही भंडासुर ने उसी दीवार को खड़ा देखा। तोड़ने में समय लगता था, किंतु दीवार खड़ी होने में तनिक भी समय नहीं लगता था। यह देखकर हार कर भंडासुर सोड़ित फिर लौट आया। भंडासुर लौट तो आया था, किंतु उसके भय से देवताओं की दशा दयनीय हो गई थी। वे सोचते थे कि जिस दिन दीवार नहीं रहेगी उस दिन हम लोग का बच सकना बड़ा ही कठिन हो जाएगा। अब कहीं छिपकर नहीं रहा जा सकता। अंत में देवताओं ने निर्णय लिया कि या तो पराम्बा का दर्शन करें या यहीं भंडासुर के हाथों में मारे जाएं।
उन्होंने अपनी आराधना और बढ़ा दी। हृदय की पुकार थी, परम्बा प्रकट हो गई। उनके अद्भुत दर्शन पाकर देवता कृतकृत्य हो गए। गदगद होकर देवताओं ने माँ परम्बा की स्तुति की। ब्रह्मा, विष्णु, महेश भी आ गए थे। परम्बा का स्वरूप श्रृंगार देवी के रूप में था। ब्रह्मा ने यह देखकर सोचा कि इनका विवाह संबंध परमात्मा शंकर से ही संभव है। इतना संकल्प करते ही सौंदर्य सार के रूप में भगवान शंकर कुमार बनकर वहां प्रकट हो गए। यह देखकर सब के सब आनंद में विभोर हो गए। ब्रह्मा ने उनका नाम कामेश्वर रखा। जब कामेश्वर पराशक्ति के सामने लाए गए, तब दोनों एक दूसरे को देखकर मुग्ध हो गए। देवताओं ने उनका आपस में विवाह करा दिया और परम्बा को उस पुर की अधीश्वरी बना दिया। शक्ति और शक्तिमान के मेल हो जाने से वहां अखंड आनंद की वृष्टि होने लगी। बहुत दिनों तक उत्साह के साथ विवाह उत्सव मनाया गया। उधर भंडासुर ने सारे विश्व को त्रस्त कर रखा था।
उसने अहंकार में आकर अपने जनक श्री गणेश जी और शंकर जी की घोर अवहेलना की। परिणाम स्वरूप भंडासुर के विरुद्ध युद्ध में गणेश जी भी परम्बा का सहयोग दिया। विश्व की रक्षा के लिए ललिताम्बा ने भंडासुर के साथ युद्ध किया। युद्ध में भंडासुर ने पाषंड का प्रयोग किया। तब परम्बा ने गायत्री के द्वारा उसका निवारण किया। जब भंडासुर ने स्मृतिनाश अस्त्र का प्रयोग किया, तब मां ने धारणा के द्वारा उसे नष्ट कर दिया। जब भंडासुर ने यक्षमा आदि रोग रूप अस्त्रों का प्रयोग किया, तब परम्बा ने अच्युत आनंद गोविंद नाम रूप मंत्रों से उसका निवारण किया। इसके बाद भंडासुर ने हिरण्याक्ष, हिरण्यकश्यप, रावण, कंस, महिषासुर को उत्पन्न किया। तब ललिताम्बा ने अपनी दसों अंगुलियों के नक्शे वराह, नृसिंह, राम, कृष्ण, दुर्गा आदि को उत्पन्न किया। युद्ध के अंतिम भाग में परम्बा ने भंडासुर का उद्धार कामेश्वर अस्त्र से कर दिया। माता ललिताम्बा के अस्त्र शस्त्र इच्छुदंड और पुष्प थे।
कामेश्वर का अस्त्र भी काम बीज रूप प्रेम तत्व ही था। इस प्रकार से हम लोगों ने ब्रह्मांड पुराण से इस कथा को सुना, जिसमें माँ का द्वारा ललिताम्बा जो माँ है उनके द्वारा भंडासुर का अंत किया गया। इसी कड़ी में एक और कथा को हम लोग सुनते हैं, वह भी कथा ब्रह्मांड पुराण से ही है। इस कथा को भी मन लगाकर आप लोग सुने। कांचीपुर में वज्र नामक एक चोर था। उस चोर का यह विशेष सार्थक था। किसी की संपत्ति चुराने पर उसके स्वामी को जो कष्ट होता है, उसे सहृदय व्यक्ति ही आंक सकता है। चोर का हृदय वस्तुतः वज्र का बना होता है, इसलिए वह चोरी कर पाता है। यदि चोर को दूसरे का दुख महसूस हो तो वह चोरी करना ही छोड़ देगा। वज्र ऐसा ही कठोर हृदय वाला चोर था। वह प्रतिदिन थोड़ा बहुत जो मिलता सब कुछ चुरा लेता था। चुराए हुए धन को वह राजा रक्षकों द्वारा पकड़े जाने के भय से आधी रात के समय जंगल में जाकर मिट्टी खोदकर गाड़ देता था। एक रात वीर दत्त नामक एक किरात लकहाड़े ने चोरी की यह चेष्टा देख ली। चोर के चले जाने के बाद प्रतिदिन मिट्टी हटाकर संपत्ति में से दसवां हिस्सा निकाल लेता और गड्ढे को पहले की तरह पत्थर मिट्टी से ढक देता था। लकहाड़ा चालाक चोर था। वह इस ढंग से चुराता था कि वज्र इसकी चोरी को भांप न सके।
एक दिन लकहाड़ा अपनी पत्नी को धन देता हुआ बोला, तुम प्रतिदिन धन दौलत मांगा करती थी, लो आज मुझे पर्याप्त धन दौलत प्राप्त हो गया है। पत्नी ने कहा, जो धन अपने परिश्रम से उपार्जित किया जाता है वही अस्थाई होता है, दूसरे का धन नष्ट हो जाता है। इसलिए इस धन से जनता के भले के लिए आप बावली, कुआँ आदि बनवा दीजिए। उसके पति को भी यह बात जच गई। आसपास अच्छे अच्छे कुएँ और तालाब थे, इसलिए उसने दूर देश में एक बहुत बड़ा तालाब खुदवाया। गर्मी में भी उसका जल नहीं सूखता था। तालाब में अभी सीढ़ियाँ लगवानी थी और उसके सब पैसे समाप्त हो गए। वह छिपकर फिर वज्र का अनुसरण करने लगा। देखा करता था कि वज्र कहाँ कहाँ धन गाड़ा करता है। इस प्रकार दशांश चुराकर उसने तालाब का काम पूरा कर दिया। इसके बाद उसने भगवान विष्णु और शंकर के भव्य मंदिर भी तैयार कराए, जंगल कटवाकर खेत तैयार कराए और उन्हें ब्राह्मणों में वितरण कर दिया। एक बार उसने बहुत से ब्राह्मणों को बुलाकर वस्त्र आभूषण से उनकी अच्छी पूजा की तथा कुछ ब्राह्मणों के लिए घर की व्यवस्था भी कर दी थी। ब्राह्मणों ने प्रसन्न होकर उसका नाम द्विजवर्मा रख दिया।
कालवश जब द्विजवर्मा की मृत्यु हुई, तब उसे लेने के लिए एक ओर यम के दूत और दूसरी ओर भगवान शंकर और विष्णु के दूत आए। उनमें परस्पर विवाद होने लगा। इसी बीच नारद जी वहाँ पधारे। उन्होंने सबको समझाया कि आप लोग कलह न करें, मेरी बात सुने। इस किरात ने चोरी के धन से मंदिर आदि तैयार किए हैं। अतः जब तक कुमार्ग से उपार्जित द्रव्य रूप पाप का प्रायश्चित नहीं हो जाता, तब तक यह वायु के रूप में अंतरिक्ष में विचरण करता रहे। नारद जी की बात सुनकर सभी दूत लौट गए। वह किरात बारह वर्ष तक प्रेत बनकर घूमता रहा। देवर्षि नारद ने किरात की पत्नी से कहा, तुमने अपने पति को उत्तम मार्ग दिखाया है, इसलिए तुम ब्रह्मलोक जाओ। किंतु किरात की पत्नी अपने पति के दुख से दुखी थी। वह ब्रह्मलोक का सुख तुच्छ मानते हुए रोकर देवर्षि से बोली, मेरे पति को जब तक देह नहीं मिलती तब तक मैं यहीं रहूँगी। जो गति मेरे पति की होगी वही गति मैं भी चाहती हूँ। किरात के धर्मयुक्त वचन सुनकर देवर्षि नारद बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने उसे अपने प्रभाव से इस योग्य बना दिया कि शंकर की अच्छी आराधना कर सके। उन्होंने बताया कि तीर्थ में स्नान कर कंदमूल फल खाकर अपने पति की सद्गति के लिए भगवान शंकर की पूजा और जप करो।
किरात ने मतलब किरात की पत्नी किराती ने अपने पति के लिए शिव की आराधना लगन से करने लगी। इस कृत्य से उसके पति के चोरी का सारा पाप धुल गया। फिर अपने पुण्य के बल से दोनों पति पत्नी को उत्तम लोक मिला। द्विजवर्मा गाणपत्य पद पर प्रतिष्ठित हुए। वज्रचोर तथा कांची के सभी धनी जिनका इस कार्य में द्रव्य लगा था, सपरिवार स्वर्ग चले गए। तो हम लोगों ने ब्रह्मांड पुराण से यह कथा भी सुनी, जो कि चोरी का धन चोरी ही में मतलब चोरी के द्वारा सुनाया हुआ जो धन था, किसी और ने चुराया और उसे अच्छे कार्यों में लगाया। लेकिन चोरी किया था इसलिए उसे भुगतना ही पड़ा। तो गलत कार्य का परिणाम बुरा होता है, उसे भुगतना ही पड़ता है इस धरती पर। दोनों ही कथाएँ बहुत अच्छी थी। जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।